नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका साथी कपिल तिवारी आपके सामने 25 महत्वपूर्ण प्रश्न General Science के लेकर हाजिर हूं। इस सेशन में अपने महत्वपूर्ण 25 प्रश्न जो आपको ही पता है कि 6 से लेकर 10वीं की जो एनसीईआरटी की विज्ञान की पुस्तकें हैं उस पर आधारित रहेंगे। ये क्वेश्चन साथियों सभी उन प्रतियोगिता परीक्षा के लिए समान रूप से उपयोगी रहेंगे जिनमें General Science पूछी जाती है, चाहे SSC का एग्जाम हो, Railway का हो या REET का हो। तो साथियों शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। अगर साथियों ये आपको क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, रॉकेट है जो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? इंपॉर्टेंट है, कई प्रतियोगिता परीक्षा में कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है। आपसे पूछा गया है कि रॉकेट है जो किस सिद्धांत पर कार्य करता है, इंपॉर्टेंट लगाना साथियों। रॉकेट है जो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर है जो कार्य करता है। अगले क्वेश्चन पर बात करें तो आर त्रिज्या की पृथ्वी के केंद्र पर किसी पिंड का भार क्या होता है? शून्य होता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है, इसको बढ़िया से याद कीजिएगा। आर त्रिज्या की पृथ्वी के केंद्र पर किसी भी पिंड का, का भार पूछा है, किसी पिंड का भार क्या होता है, तो आपका आंसर होना चाहिए शून्य। यानी आर त्रिज्या की पृथ्वी के केंद्र पर किसी भी पिंड का भार क्या रहेगा? शून्य रहेगा। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, पेंडुलम घड़ी तीव्र गति से कब चलती है? ये क्वेश्चन भी है जो Railway में पूछा गया था, इंपॉर्टेंट रहेगा। पेंडुलम घड़ी है जो तीव्र गति से कब चलती है, इंपॉर्टेंट लगाना साथियों इसके। तो आंसर होना चाहिए शीतकाल के दौरान है जो पेंडुलम घड़ी है वो तीव्र गति से है जो चलती है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों, घड़ी में चाबी देने पर कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है? मोस्ट लगा लेना। कई प्रतियोगिता परीक्षा में यह क्वेश्चन लगातार पूछा जा रहा है। आपसे पूछा गया है कि घड़ी में चाबी देने पर कौन सी ऊर्जा है जो संग्रहित होती है, तो आंसर होगा स्थित ऊर्जा। स्थित स्थित ऊर्जा है जो इसका आंसर है रहेगा। इंपॉर्टेंट है साथियों, पूछा जा सकता है। बढ़ेंगे आगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जीवाश्म ईंधन क्या है? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा। आपसे पूछा गया है कि जीवाश्म ईंधन है वह क्या है? ऊर्जा का अनवीनीकरण स्रोत रहेगा। ऊर्जा का अनवीनीकरण स्रोत रहेगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है साथियों आपसे। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, पराश्रव्य तरंगें क्या होती है? तो बीस हजार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की अनुदैर्ध्य तरंगे होती है, उन्हें पराश्रव्य तरंगे कहा जाता है। आपसे पूछा गया है कि पराश्रव्य तरंगे होती है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं, उन्हें हमें पराश्रव्य तरंगे कहते हैं। इंपॉर्टेंट है साथियों, पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि वायु में पराश्रव्य तरंगों की है जो चाल है क्या होती है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा। आपसे पूछा गया है कि वायु में पराश्रव्य तरंगों की है जो चाल है क्या होती है, इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों। आंसर है कि हवा में श्रव्य ध्वनि तरंगों की चाल के समान होती है। आपसे पूछा है कि वायु में पराश्रव्य तरंगें होती हैं उनकी चाल क्या होती है, तो आंसर होना चाहिए हवा में हर सर्वे जो हवा में सर्वे ध्वनि तरंगों की चाल होती है उसी के समान होती है, पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि लेज का नियम आधारित है। एलडीसी में शायद साथियों 2018 का जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था और उसके बाद है जो Railway में भी ये पूछा जा चुका है। इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछा जा सकता है कि लेज का नियम है जो ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जा रहा है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, फ्यूज तार कार्य करता है। आपसे पूछा गया है कि फ्यूज तार है वो कार्य करता है, तो आंसर है तापीय ऊष्मीय प्रभाव पर, इंपॉर्टेंट रहेगा। आपसे पूछा गया है कि जो फ्यूज तार होता है वो कार्य करता है तापीय या ऊष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है साथियों, लेवल का क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपसे। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, फ्यूज तार बना होता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि फ्यूज तार है जो किसका बना होता है, तो आंसर है टिन व शीशा से बना होता है। टिन व शीशा से बना होता है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, लघु पतन के समय परिपथ धारा का पूछा गया है कि लघु पतन होता है उसमें जो परिपथ की धारा होती है वो बहुत अधिक बढ़ जाती है, तभी है जो क्या होता है लघु पतन होता है। आपसे पूछा है कि लघु पतन के समय जो परिपथ धारा है वो तो वो बहुत अधिक बढ़ जाती है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत बल्ब में गैस भरी होती है, यानी विद्युत बल्ब है उसमें कौन सी गैस भरी होती है, तो ऑर्गन व नाइट्रोजन है जो भरी होती है, इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछा जा सकता है साथियों। अगले क्वेश्चन पर अपने बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ऐसा उपकरण जो दिष्ट धारा को प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित कर देता है, यानी ऐसा उपकरण जो दिष्ट धारा को प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित कर देता है, तो इन्वर्टर इसका आंसर रहेगा। ये सारे के सारे क्वेश्चन साथियों जो एनसीईआरटी की बुक है उसमें से निकाले गए हैं। ये सेशन आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा।
आपसे पूछा गया है कि ऐसा उपकरण जो दिष्ट धारा को प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित कर देता है, तो आंसर होगा इन्वर्टर। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, फ्यूज तार जिस धातु से बना होता है उसका गलनांक व प्रतिरोध होता है, तो गलनांक कम होता है और प्रतिरोध क्या रहेगा, उच्च रहेगा। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है साथियों। आपसे पूछा गया है कि जो फ्यूज तार है वो जिस धातु से बना होता है उसका गलनांक व प्रतिरोध होता है, तो आपका आंसर होना चाहिए गलनांक तो होता है कम और जो प्रतिरोध होता है वह होता है उच्च। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है साथियों। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापा जाता है, तो आंसर होगा ओडोमीटर। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है रहेगा। आपसे पूछा गया है कि वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापा जाता है, आंसर होगा ओडोमीटर के द्वारा है जो मापा जाता है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, उपग्रहों की पृथ्वी की कक्षा में प्रमोचित करने वाले रॉकेट की प्रायचाल होती है, तो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड यानी पलायन वेग के बराबर होती है। आपसे पूछा है कि उपग्रहों की पृथ्वी की कक्षा में प्रोमोचित करने वाले रॉकेट की प्रायचाल होती है, तो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड पलायन वेग के बराबर होती है। अगले क्वेश्चन पर बात करें तो अगला क्वेश्चन है कि घड़ी के सेकंड की सुई की गति है जो वर्तुल गति होती है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। आपसे पूछा गया है कि घड़ी के सेकंड की सुई की गति होती है जो क्या है साथियों, वर्तुल गति होती है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे, अगले पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है विद्युत बल्ब के आविष्कारक कौन थे? ये क्वेश्चन भी बढ़िया है, कई बार आविष्कारकर्ता का नाम है जो पूछा जाता है तो उसमें ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट रहता है। विद्युत बल्ब के आविष्कारक कौन है? तो आंसर होगा Thomas Alva Edison. Thomas Alva Edison है जो इंपॉर्टेंट है साथियों। किसके आविष्कारक हैं? विद्युत बल्ब के हैं। थॉमस अल्वा एडिसन है जो किसके? विद्युत बल्ब के। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, हीटर के तंतु का तार बना होता है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हीटर के तंतु का है जो तार बना होता है, तो नाइक्रोम इसका आंसर रहेगा। ये ऐसे ही क्वेश्चन है साथियों, Railway और SSC में पूछे जाते हैं, साथ ही REET में भी इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एनसीईआरटी की पुस्तकों से ही General Science के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपसे पूछा है कि हीटर के तंतु का तार बना होता है, आंसर होगा नाइक्रोम। आगे बढ़ेंगे, अगले पर बात करेंगे। यदि पृथ्वी के घूर्णन की गति बढ़ा बढ़ जाती है तो शरीर का वजन है जो घट जाएगा। ये मोस्ट लगा लेना साथियों आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में।
क्या करना है? मोस्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। आपसे पूछा है कि यदि पृथ्वी के घूर्णन की गति बढ़ जाती है तो शरीर का वजन है जो घट जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा। आगे बढ़ेंगे, अगले पर बात करेंगे। यदि हम दरवाजे के कब्जे पर तेल लगाते हैं तो उसका घर्षण है जो कम हो जाएगा। ये तो अपने बेसिक ही क्वेश्चन रहेगा। आपसे पूछा है कि यदि हम दरवाजे के कब्जे पर तेल लगाते हैं तो घर्षण क्या होगा? कम होगा। आगे है, नदी का बहता हुआ जल किस प्रकार का ऊर्जा संवहन करता है? तो गतिज ऊर्जा का रहेगा। यदि जो नदी का बहता हुआ जल होता है वो किस प्रकार का ऊर्जा का संवहन करता है? आंसर होगा गतिज ऊर्जा। अगले पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि माइक्रोफोन में ऊर्जा का रूपांतरण है जो ध्वनि से विद्युत के अंदर होता है। माइक्रोफोन में ऊर्जा का रूपांतरण होता है ध्वनि से विद्युत के अंदर होता है। अगले क्वेश्चन पर बात करें, झरने में जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप साथियों बढ़ जाता है। इसको भी मोस्ट लगाना। आगामी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए जो ये क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। आपसे पूछा गया है कि झरने में जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप साथियों क्या होगा? बढ़ जाएगा। इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन। तारों व सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो आंसर होगा नाभिकीय संलयन। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा। आपसे पूछा गया है कि तारों व सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो नाभिकीय संलयन रहेगा। तो साथियों इस सेशन में अपने 25 क्वेश्चन जो महत्वपूर्ण एनसीईआरटी की बुकों में बन रहे थे विज्ञान की, वो मैंने आपके साथ शेयर किए। मेरा प्रयास रहा कि मैं जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे वो आपके साथ शेयर करूं। अगर यह सेशन आपको पसंद आ रहा है तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।